Mithun chakraborty और razaa muraad ने एक साथ बहुत सारी फिल्मों में काम किया है, लेकिन उनकी दोस्ती के किस्से बहुत ही कम लोग जानते होंगे कि किस तरह से razaa muraad mithun chakraborty को अपना सबसे अच्छा और ख़ास दोस्त मानने लगे थे। अभी जो वीडियो में आप ये पत्रिका देख रहे हैं, ये 1989 की पत्रिका है, जिसमें razaa muraad ने अपने ख़ास दोस्तों के बारे में खुलकर बातचीत की थी, जिसमें उन्होंने mithun chakraborty के बारे में बहुत ही दिलचस्प बातें बताई थी। तो चलिए हम वीडियो में आपको उन बातों को बताते हैं। razaa muraad ने इस पत्रिका में मिथुन से अपनी पहली मुलाकात के बारे में बताते हुए बताया कि वो पुणे इंस्टीट्यूट में उनसे एक साल सीनियर थे और जब उनकी पहली मुलाकात mithun chakraborty से हुई तो उन्होंने मन बना लिया था कि एक दिन वो mithun chakraborty को रैगिंग के लिए घेरेंगे और एक दिन आखिरकार mithun chakraborty को हम लोगों ने रैगिंग के लिए घेर लिया और मिथुन से पूछा, क्यों भाई, क्या नाम है तेरा? तब मिथुन ने हकलाते हुए कहा, जी गरुण। तब मैंने मिथुन से पूछा कि गरुण का अर्थ क्या होता है? तब मिथुन ने कहा कि गोरा रंग। तब हम लोगों ने हंसते हुए उसका मजाक उड़ाया कि जब तेरा रंग सांवला है तो फिर तेरा नाम गरुण कैसे हो सकता है। लेकिन उस दिन mithun chakraborty की आंखों को देखकर मैंने एक बात नोटिस की, उनकी आंखें बहुत ही इम्प्रेसिव थी। उस वक्त mithun chakraborty के बाल बहुत ही छोटे-छोटे हुआ करते थे। बाद में मैं और mithun chakraborty बहुत ही अच्छे दोस्त बन गए। mithun chakraborty जब बहुत बड़े सुपरस्टार बन गए तो उन लोगों की उन्होंने बहुत ही मदद की जो उनके साथ पुणे इंस्टीट्यूट में पढ़ा करते थे। मैं भी उनमें से एक था। साथ ही razaa muraad ने इस पत्रिका में ये भी बताया है कि mithun chakraborty अपने रोमांस के किस्से जल्दी किसी के साथ शेयर नहीं करते थे, जबकि दूसरों के किस्से वो बहुत ही दिलचस्प अंदाज में सुना करते थे। ये उनकी खास एक आदत थी। उस ज़माने में mithun chakraborty सिगरेट काफ़ी पीते थे, लेकिन बाद में उन्होंने सिगरेट को छोड़ दिया था। razaa muraad ने आगे बताया कि ऐसा ही एक किस्सा फिल्म गुलामी की शूटिंग के सेट पर हुआ। हम लोग फिल्म रेगिस्तान में राजस्थान में शूट कर रहे थे और वहाँ पर बहुत ही ज़्यादा गर्मी थी। उस दिन कुछ ऐसा हुआ कि बावर्ची ने खाना नहीं बनाया था और सभी लोग बहुत ही भूखे थे और धर्मेंद्र को बहुत ज़्यादा गुस्सा आ रहा था। तब mithun chakraborty ने पास के एक गांव में जाकर कुछ अंडे लेकर और सभी के लिए अंडे अपने हाथों से बनाए। इसके बाद हम लोगों ने खाना खाया। उस दिन मुझे mithun chakraborty को देखकर पता चला कि एक सुपरस्टार होते हुए भी mithun chakraborty में ज़रा भी घमंड नहीं था, जैसे कि उस दौर के दूसरे सुपरस्टार्स में हुआ करता था। तो mithun chakraborty की ये बातें सुनकर आपको अच्छी लगी होंगी। वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को Subscribe कीजिए। Thank you.